Orchitis, orchitis यानी कि टेस्टिस में जब इन्फ्लेमेशन हो जाता है, टेस्टिकल इन्फ्लेमेशन हो जाता है, उसे हम ऑर्काइटिस कहते हैं। और अगर एपिडिडाइमिस होता है, उसके अंदर इन्फ्लेमेशन हो जाता है, तो उसे हम एपिडिडाइमाइटिस कहते हैं। ये सिचुएशन जब होती है पेशेंट को, जब पेशेंट को बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है और कई सारे, अ, उस पेशेंट को लक्षण भी मिलते हैं, लेकिन बेसिकली सबसे ज़्यादा जो कॉमन इस बीमारी का कारण होता है वो होता है बैक्टीरियल इन्फेक्शन। बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण जिस समस्या से आपको प्रॉब्लम्स होती हैं उसके लिए क्या इलाज हमें देना चाहिए, तो सबसे पहला फर्स्ट लाइन ट्रीटमेंट होता है ऑगमेंटिन। ऑगमेंटिन इंजेक्शन 1.2 ग्राम का इंजेक्शन होता है, बहुत ही ज़बरदस्त इंजेक्शन और बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको इसके अंदर देखने को मिलते हैं। तो ऑमोक्सिलिन जो, अ, ड्रग है, जो मेडिसिन है, बहुत ही स्पेसिफिक मेडिसिन होता है। इसके अलावा ये आपको अलग ब्रांड्स में भी मिल जाता है, अलग कंपनी का भी मिल जाता है, एमोक्सीक्लेव 1.2 एम जी। अब बात करें कि एंटीबायोटिक्स, अ, क्या है, एमोक्सिलिन में क्या होता है, क्या है, कैसे इसका यूज करना चाहिए, कैसे काम करता, करता है। तो antibiotics known as penicillin combination, it is a broad spectrum antibiotic that work against various types of bacteria. Augmentin injection the, uh, one, one point two G M मतलब gram is made up to medicine amoxicillin, the active part of antibiotic, मतलब कि एमोक्सिलिन जो है वो एक्टिव पार्ट है हमारी, अ, एंटीबायोटिक का, और क्लेवुलिनेट एसिड जो होता है ये boost efficacy of the amoxicillin. तो एमोक्सिसिलिन का जो, अ, इफेक्सी जो बूस्ट करता है वो होता है, अ, क्लेवुलिनेट, ठीक है। अब Augmentin, uh, 1.2 is generally prescribe preventing middle ear infection, sinuses infection, throat infection, lung infection, tract, uh, respiratory tract infection, urinary tract infection, skin infection, soft tissues infections, इस, इस तरह के इन्फेक्शंस में इसका उपयोग किया जाता है। Then these harmful bacteria produce chemical toxins as toxins which can damage tissues, make you sick. Amoxicillin acts by destroying the outer protein layer, <clears throat> thereby killing the bacteria. Uh, bactericidal. Clavulanic acid inhibits the enzyme beta-lactamase that prevents bacteria from destroying efficacy of amoxicillin. As a result, the action of clavulanic acid allows amoxicillin work better and kill the bacteria. तो ये बहुत स्पे-, स्पेसिफिक मेडिसिन है और इसे अलग-अलग ब्रांड्स में भी आप ले सकते हैं, जैसे, अ, सिटी क्लेव के नाम से भी आपको मार्केट में ये मिल जाता है और अलग ब्रांड से इसका भी अलग से ब्रांड आता है, उसके हिसाब से भी आपको मिल जाता है।
क्लेवो क्लेवोक्सन के नाम से भी ये आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाता है। ये 20 एम एल में, 20 एम एल डिस्टिल बॉटल में इसको घोला जाता है। इसके साथ में हमें क्या लेना चाहिए, सिग्नोफ्लेम। देखिए सिग्नोफ्लेम का क्या यूज होता है, ये सूजन को कम करता है और ऑगमेंटिन जो होता है वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन को ठीक करता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन को उसे ख़त्म करता है। और सिग्नोफ्लेम होता है, इसके अंदर पैरासीटामोल होता है, सेरासेपेप्टाइडस होता है, एसिक्लोफेनेक होता है, जो वहाँ की सूजन को और टेम्परेचर को कम करने में मदद करता है और स्वेलिंग जो हो रही है, दर्द जो हो रहा है, उसे भी कम करने में मदद करता है। तो सिग्नोफ्लेम, इसके अंदर पैरासीटामोल 325 एम जी है, सेरापेप्टाइडेस 15 एम जी है, एसिक्लोफिनेक 100 एम जी है, जो बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको देता है। और ये ऑर्काइटिस के लिए बहुत स्पेसिफिक दवाई है। ऑर्काइटिस और एपिडिडाइमाइटिस में बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल दवाई है। ल्यूपिन कंपनी का आता है सिग्नोफ्लेम, जो बहुत अच्छे रिजल्ट्स आपको देता है। सिग्नोफ्लेम के अलावा इसके अंदर आप क्या दे सकते हैं, अगर किसी पेशेंट को और कोई प्रॉब्लम हो तो इस, जैसे मान के चलिए सिग्नोफ्लेम पेशेंट को नहीं मिला है तो उसके अलावा अल्टरनेटिव में क्या ले सकता है, तो आप ले सकते हैं जीरोडॉल एसपी। जीरोडॉल एसपी के अंदर भी एज इट इज़ ड्रग होता है, एसिक्लोफिनेक, सेरासेपेप्टाइडेस पंद्रह एम जी, पैरासीटामोल तीन सौ पच्चीस एम जी। तो ये जो मेडिसिन है बहुत ही अच्छे रिजल्ट्स आपको देगी। और इसके साथ में आपको लेनी होती है पेंटॉप 40। पेंटॉप 40 क्या होता है कि कई मेडिसिन से गैस बनता है, पेट अपसेट हो जाता है, उसके लिए पेंटॉप 40 देना ज़रूरी होता है। तो पेंटॉप 40 खाली पेट सुबह सुबह आपको देना चाहिए, सिग्नोफ्लेम सुबह शाम देना चाहिए। और ऑगमेंटिन एडल्ट्स में बात कर रहे हैं हम, 25 साल से जिनकी उम्र ज़्यादा है, 20 साल से जिनकी उम्र ज़्यादा है, वो सुबह शाम 5 दिन का कोर्स करना चाहिए। ऑर्काइटिस और एपिडाइमाइटिस का बहुत अच्छा इलाज है। Thank you.